जैसा कि आप लोग देख सकते हमाई सामने एक आटोमेटिक वोल्टेज इस्टेबलेजर रखा हुआ है जो कि काफी पराने मॉडल का वोल्टेज इस्टेबलेजर है इसमें चार रिले लगी हुई है इसमें तीन ओपेटिंग ले और एक टाइमर ले इसका सेकेट आपको आजाते होंगे जो कि या तो आसानी से रिपेर नहीं होते होंगे या फिर रिपेर होने एक बात बार बार फॉल्ट आता होगा तो इसका सॉलिशन हमाई पास है देखिए आटोमेटिक वोल्टेज इस्टेबलेजर की सभी समस्याओं का समधान है यह माईको कॉंट्र बहुत साइब बैनिफिट्स हैं जैसे कि इसमें लो कट, हाई कट, टाइमर सभी सिस्टम से रहते हैं इसमें किसी ट्रिगर ट्रास्टरमर को लगाने की ज़वत नहीं पड़ती है और एक ही प्रिसेट से साइज सेटिंग्स हो जाती है आपने देखोगा जैसे यह पुराना नहीं होता है उसमें टाइम भी बहुत जादा खराब होता है लेकिन हमाई जो माइकर ट्रॉलर किट है इसका बैनिफिट यहीं है कि आप इस एक पेस्ट को बस एक बार ही सेट करेंगे इसके साइज स्टेप्स खुदी सेट हो जाएंगे और यहां तक की हाई कट भी खुद पराने मोडल के स्टेपलिजर में आसानी से लगा सकते है जैसे कि यह स्टेपलिजर काफी पराने मोडल का है तो इसमें हम यह सेकेट को लगाएंगे और इसे चला कर दिखाएंगे बहुत अच्छे तरीके से यह देखिए यह 0-24 लेखा हुआ है यहां पर में ट्रांस्वर से इंपुट सप्लाई आज जाएगी जो की पिलेटराउंट से आएगी हमें कोई ट्रांस्वर नहीं लगाना एक वाफ है से आपको बता रहे है और इसके बाद में देखिए लिखा हुआ है यानि कॉमन जितनी भी जले है इन सब की कॉयल का एक वाइर कॉमन नहता है तो व हमारी जो इनपुटरले हैं इसके कोयल का एक वायर हम आएपी बन पर कμॉन कर देगे इसके बाद लिखा हुआ है ओपी यानि आउट पुट तो जो हमारी आउट पुटला है उसकी कॉयल का एक क्राट्शन कहम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे इसके बाद दहीए लिखा और रहता है कि माल जीजिए अगर किसी स्टेबलेशर में हमें कट यानि हाई कट और टाइमर यूज नहीं करना है तो हम यह कनेक्शन छोड़ देंगे जैसे इसमें तीन ऑपरेटिंग देले हैं बहुत साथ स्टेबलेशर ऐसे होते हैं इसमें केवल ऑपरेटिंग देले होती नहीं है तो इस कंटिशन में हम यह इसंडोर देंगे जैसे दोपरेटिंग दें नहीं है तो हम यह अई पीवन वाल था पर जोड़ेंगे और बाकी करेंगे आपवगी कंटिट लीप और और 3,1 नहीं है कम करनेक्शन हम कर लेंगे शाय। कсемा दिबीस हमारा से अकिस का में सब कुछ practical है देखे दूस्तों हमने प्राणे circuit को बिल्कुल हटा दिया है साहिक उसके हटा दिये है और इसके जिगाँ पर हमने यह अनरा Micro Controller Certainly लगा दिया है thisły करेक्शन्स इस Monaten इस भी कर दिया है अब इसे चेक करते हैं तो देखिए हिसकी आउत्ड फोड रखा ताकि आपको समझने में आसानी रहे यह वोल्ट मिटर इसकी आउट्पूट बताते रहेगा देखे इसे अब में लाइन से कनेक्ट करते हैं इसे आउन करते हैं यह हमने इसे आउन किया और डिमर से हम वोल्टेज बढ़ाएंगे देखिए अब यह इस टेबलेर हमारा आउट्पूट नहीं निकल रहा है क्योंकि इसका टाइमर सिस्टम एक्टिवेट है भी टाइमर वैसे इसका 30 से लेकर 60 से बीच में खुदी आउन हो जाता है अगर हमें जल्दी आउन करना है तो देखिए यहाँ पर यह एक जैक दे सकते हैं तो इस तहीं के से यह हमारा आउट्पूट निकाल रहा है इस बिजर आप हम इसे वोल्टेज बढ़ा कर देखेंगे यह देखिए यह देखिए 250 पर ले याकर हम इसे कट करना है हम केवल एक ही कट सेट करेंगे देखिए 250 पर हमने इसकी आउट्पूट रोग दी अब हम इस पर जैता से यसा पर गूमाएंगे ताकि साकट आ जाए यह देखिए देखे इस प्रेसेट को हम जब तक घुमाएंगे तक की रल्ले हमारी ओनना हो जाए इसे हम घुमाते जाएंगे यह देखे यह कट आगे हमारा हमें बस एक ही बार सेट करना है अब बाखी सारे कट खुदी आएंगे आप लोग देख सकते हैं दूसा कट तीसा कट चौथा कट और यह पाश्मा कट यह देखे फाइव स्टेप केट है तो इसके पाच्चों स्टेप्स बहुत अच्छे से आ रहे हैं और बहुत यह आसान है आपको बहुत जादा मिहनत नहीं करनी है आसानी सब सब कुछ सेट कर स सकते हैं तो मुझे तो ऐसा लगता है कि जो लोग काम बहुत कम जानते हैं या फिर जानकाई नहीं है तो भी इस किट को आसानी से स्टॉल कर सकते हैं किसी भी स्टेप्स को रिपेर कर सकते हैं